एकांबर नाथ मंदिर भारत के तमिलनाडु राज्य के कांचीपुरम तीर्थ नगर में स्थित भगवान शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। ऐसा माना जाता है कि मंदिर में अनेक वर्षों में एक आम का पेड़ है जो लगभग चौंतीस सौ से चार हज़ार वर्ष पुराना है। पेड़ की हर शाखा पर अलग अलग रंग के आम लगते हैं और इनका स्वाद भी अलग अलग है। इस पेड़ के नीचे माँ पार्वती ने भगवान महादेव शिव की पूजा की थी और माता पार्वती शिव जी को प्राप्त करने के लिए उसी आम के पेड़ के नीचे मिट्टी या बालू का एक शिवलिंग बनाकर घोर तपस्या करना शुरू कर दी थी। जब जब शिव ने ध्यान पर पार्वती जी को तपस्या करते हुए देखा तो महादेव ने माता पार्वती की परीक्षा लेने के उद्देश्य से अपनी जटा से गंगा जल से सब जगह पानी कर दिया। जल के तेज गति से पूजा में बाधा पड़ने लगी तो माता पार्वती ने उस शिवलिंग जिसकी वह पूजा कर रही थी उसे गले लगा लिया, जिससे शिवलिंग को कोई नुकसान नहीं हुआ। भगवान शंकर जी यह सब देखकर बहुत खुश हुए और माता पार्वती से वरदान मांगने को कहा। तो माता पार्वती ने विवाह की इच्छा व्यक्त की। महादेव ने माता पार्वती से विवाह कर लिया। आज भी मंदिर के अंदर वह आम का पेड़ हरा भरा देखा जा सकता है। माता पार्वती और शिव जी को समर्पित यह मंदिर एक बार नाथ मंदिर है।